अस्सलाम वालेकुम, my name is Iqra, welcome to my YouTube channel notesylab. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी ये वीडियो ADP 3rd semester के सब्जेक्ट programming fundamental के ऊपर है। इस वीडियो में हम c++ से related total 37 important question answer को कवर करेंगे। ये वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके इंटरव्यू और एग्ज़ाम दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि एग्ज़ाम में भी आते रहते हैं और इंटरव्यू में भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए ये PDF आपके सामने ओपन है, ADP 3rd semester most important short question and answer c++ 2023। ठीक है, ये PDF मैंने आपके लिए क्रिएट किया है। अगर आपने ये PDF डाउनलोड करना है तो आप सीधा notesylab website पर जाएंगे और वहाँ से आप इस, इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी, आप उस पर क्लिक करके सीधा वेबसाइट पर जाएंगे, आर्टिकल को ओपन करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद एंड में नीचे आपको डाउनलोड का बटन शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये PDF डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, और ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके exams के लिहाज से भी और आपके इंटरव्यू के लिहाज से भी, दोनों लिहाज से आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट PDF है। इसमें सारे c++ में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना वो इस PDF में आपको मिल जाएंगे। तो ये जो शॉर्ट क्वेश्चन है इनको मैं एक एक करके मैं आपको अब बताने नहीं वाली, क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन है, आप खुद भी इसे इजीली कवर कर सकते हैं। तो मैं जस्ट आपको रीड करके बताती जा रही हूँ, आप इसको खुद रीड करेंगे, समझेंगे और कवर करेंगे। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है why main function is special in c++। जो मेन फंक्शन होता है क्यों स्पेशल होता है c++ के अंदर, यानी कि उसका क्या काम होता है मेन फंक्शन का। जाहिर सी बात है जब हम प्रोग्राम के अंदर मेन फंक्शन को ऐड नहीं करेंगे तब वो एग्जीक्यूट नहीं करेगा, यानी कि उसकी एग्जीक्यूशन जो है वो कंप्लीट नहीं होगी। ठीक है, तो ये आप रीड खुद कीजिएगा, इसका आंसर मैंने दे दिया। तो इस तरह से आप इसको रीड करते जाएंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है सारे टोटल जितने भी हैं, तो आप ये इजीली रीड करके कवर कर सकते हैं। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। ठीक है, रन टाइम एरर क्या होता है, लॉजिकल एरर क्या है, सिंटैक्स एरर किसे कहता है, ये तो हमने छोटी क्लासेस में भी आपने पढ़ा होगा। ठीक है, तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको एग्जाम में दोबारा से ये रिपीट होते रहते हैं या फिर एमसीक्यूज़ में पूछा जा सकता है, तो इस लिहाज से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए इसकी एग्जांपल्स मैंने दी हुई हैं, रन टाइम एरर क्या होता है, लॉजिकल एरर क्या होता है और सिंटैक्स एरर क्या होता है। ठीक है, तो मैं इसको जस्ट बता देती हूँ आपको। सिंटैक्स एरर वो होता है जिसमें हम कोई ग्राम ग्रामरली मिस्टेक कर देते हैं प्रोग्राम के अंदर ही, मतलब कि कोई ऐसा वर्ड लिख देते हैं प्रोग्राम के अंदर जो कि हमने राइट नहीं करना होता, वो सिंटैक्स एरर में काउंट होता है। रन रन टाइम एरर वो होता है जब जब हम एग्जीक्यूशन करते हैं प्रोग्राम को, यानी कि एग्जीक्यूट करते हैं और कोई एरर फाउंड होता है हमें, वो रन टाइम एरर होता है, ठीक है। इनकी मैंने नीचे ये आपको एग्जांपल भी दी हुई है साथ साथ, तो आप जैसे ही रीड करेंगे, इजी है बहुत ज़्यादा, तो ये कवर होते जाएंगे आपके। नंबर थर्ड पे हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है what is the role of hash include directive in C plus plus. Hash include जो होता है डायरेक्टिव, उसको हम क्या प्री प्रोसेसर भी प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव भी कहते हैं, ठीक है। इसकी डिटेल वीडियो सिंटैक्स एरर वाली मैंने अपलोड की हुई है, उसका कंप्लीट मैंने c++ का सिंटैक्स जिसमें बताया, उसमें मैंने डिटेल में इसको मैंने बताया, ठीक है, ये क्या है, क्यों यूज़ होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक भी मैं नीचे प्रोवाइड कर दूंगी, आप जाके देख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, what is compiler and linker. Compiler क्या होता है? कंपाइलर एक ऐसा टूल होता है जिसमें हम ये प्रोग्राम को रन करते हैं, कंपाइल करते हैं और वो हमें आउटपुट शो करता है उस प्रोग्राम का। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है question number five, why is char often treated as integer data type in C++? Char इसके बारे भी हम बारे में हमने डिटेल में जो है ना कवर किया है इसको। चार को करेक्टर टाइप है, ठीक है, ये भी प्रोग्राम के अंदर जैसे हम कोई करेक्टर ऐड करते हैं, ठीक है, ए हो गया, बी हो गया, ये हम लेते हैं, ठीक है, चार। इसके लिए हमें जो वेरिएबल लेना पड़ता है वो ये लेना पड़ता है, ठीक है, चार का। तो इसके बारे में भी हमने डिटेल में वीडियो क्रिएट की है, अगर आपने वो नहीं देखी तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, what is type conversion in C++। ये भी इसके यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के साथ मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, आप इसे रीड कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आता है what is type casting in C++। Type casting क्या है और ये नीचे इसकी एग्जाम्पल भी दी हुई है। नंबर एट पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what is the effect of absence of break in switch case in C++। Break जो यूज़ करते हैं हम सी प्रोग्राम के अंदर वो क्यों यूज़ करते हैं और उसका क्या काम है, ठीक है, और क्या इफ़ेक्ट होता है उसका प्रोग्राम के ऊपर। तो वो इसमें मैंने थोड़ा बहुत एक्सप्लेन किया कि ब्रेक हम क्यों यूज़ करते हैं प्रोग्राम के अंदर c++ में। तो ब्रेक जब हम कोई मेन्यू टाइप कोई प्रोग्राम बनाते हैं ना, लिस्ट टाइप, तो उसमें एक जैसे हमने एक लिस्ट बना ली, हम चाहते हैं कि उसके नीचे हमें सेकंड केस यानी लिस्ट शो हो, तो उसके लिए हम केस बनाते हैं प्रोग्राम के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट केस बनाते हैं, उसके लिए हम ब्रेक स्टेटमेंट भी यूज़ करते हैं।
ये आप रीड करेंगे तो ये ये आपसे कवर हो जाएगा इजीली, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे, in control structure switch case what is the purpose of default in C plus plus. Switch case जैसे कि मैंने बताया ब्रेक जो है वो एक लाइन से दूसरी लाइन में एंटर होने के लिए, और जो स्विच केस है मतलब कि स्विच केस मतलब एक केस से निकल के दूसरे केस में प्रोग्राम के अंदर स्विच करने के लिए ये स्विच केस यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, what is the difference between while and do while. और ये देखें ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। Do while loop क्या होता है, लूप क्या है, ठीक है, ये आपने पहले भी रीड किया होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, what is the difference between call by value and call by reference, ठीक है, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्टली ये आता रहता है, ठीक है, एग्जाम में। In a user defined function in C plus plus. Okay, तो यहाँ पे ये मैंने टोटल इसकी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आता है, what is pre processor directive. Pre processor directive क्या होते हैं और उसका क्या काम होता है c++ में। तो यहाँ पे ये short के लिहाज से मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, ठीक। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास थर्टीन पे वो है, what is the difference between local variable and global variable. ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये सारे ही इम्पोर्टेंट है, लेकिन जो मैंने पास्ट पेपर में देखे हैं वो बहुत ज़्यादा ये मैं उनको टिक करती जा रही हूँ। इम्पोर्टेंट एक ये हो गया और एक ये प्री प्रोसेसर भी इम्पोर्टेंट है, और एक ये डिफाइन यूज़र डिफाइन फंक्शन ये भी इम्पोर्टेंट है, लूप, ये सारे ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नंबर फिफ्टीन पे हमारे पास जो क्वेश्चन है, what are the major difference between object oriented programming and procedural programming. इसके नीचे मैंने यहाँ पे ये देखिए पॉइंट बना के बुलेट्स बना के इनको एक्सप्लेन किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number sixteen, what are the basic concept of O O P, यानी कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट आपने यहाँ पे बताना है। तो ये Short क्वेश्चन है, इसको मैंने यहाँ पे short एक्सप्लेन किया हुआ है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number seventeen, how is O O P implement in C++। ये किस तरह से इम्प्लीमेंट होता है c++ programming में, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन यहाँ पे नीचे प्रोवाइड की गई है, आप इसे रीड कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन हमारे पास क्या है, what is abstract class. Okay, abstract class क्या होती है। नंबर नाइनटीन पे हमारे पास क्वेश्चन है, what is constraint class.
नंबर ट्वेंटी पे हमारे पास जो है वो है what is constructor, what are its features. Constructor क्या होता है और उसके फीचर्स कौन कौन से होते हैं। नंबर ट्वेंटी वन पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what does a destructor do. Number twenty two पे हमारे पास जो क्वेश्चन है वह है डिफाइन इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस क्या है, ठीक है, c++ programming में। यहाँ पे इसके नीचे एक्सप्लेनेशन है, आप इसे रीड कर लीजिएगा। नंबर ट्वेंटी थ्री पे हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है define base class and derived class. Base class क्या होती है और डिराइव्ड क्लास क्या होती है, इन दोनों में डिफरेंस बताना है। ट्वेंटी फोर पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what are the different form of inheritance in c++। Number twenty five पे हमारे पास क्वेश्चन है what is virtual base class in c++, what is its significance. Question number twenty six, how are binary files different from text file in c++? Binary file जो है वो किस तरह से डिफरेंस है सी टेक्स्ट फाइल से, ठीक है, c++ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं twenty seven, what is a stream. Stream क्या है? Name the stream generally use for file input and output. I O मतलब इनपुट और आउटपुट के लिए जनरली कौन सी फाइल यूज होती है स्ट्रीम की। Different between get and get line, इन दोनों में डिफरेंस बताना है हमने कि गेट और गेट लाइन के दरमियान में क्या डिफरेंस है। Question number twenty nine, difference between iOS app and iOS out. Next हमारे पास थर्टी पे जो क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ पॉइंटर। पॉइंटर क्या है, c++ के अंदर पॉइंटर किस तरह से हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे पास थर्टी वन पे जो क्वेश्चन है what is pointer arithmetic, is it performed. Okay, arithmetic pointer कौन आ, क्या है, ठीक है, और उसको हम किस तरह से परफॉर्म करते हैं प्रोग्रामिंग के अंदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं thirty two, differentiate between static and dynamic allocation of memory. इन दोनों में हमने डिफरेंट जो है ना बताना है, इनमें कौन सा डिफरेंस है स्टैटिक में और डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन में, ठीक है। और नंबर थर्टी थ्री पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what do you understand by memory leaks, how can memory leaks be avoided. Okay, number thirty four पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what is the what is this pointer, pointer क्या है, what is the significance. Okay, और थर्टी फाइव पे हमारे पास जो क्वेश्चन है what is the full form of L I F O, इसकी फुल फॉर्म बतानी है हमने। Give an example of L I F O list, ठीक है ना, और इसकी लिस्ट की जो है हमने एग्जांपल देनी है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे हमारे पास जो है What is the full form of FIFO? What is FIFO list technically called? Okay, number 37 हमारे पास जो लास्ट क्वेश्चन है वो है what are the pre conditions for binary search to performed on a single dimensional array? Okay, और आप इस तरह से ये डाउनलोड का बटन होगा ग्रीन कलर का वहाँ पे, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं इजीली, ठीक है। अगर उससे पहले आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।